आगही के चराग जलते हैं, डगमगाते कदम संभलते हैं, संग रेजे गुलों में धलते हैं, जरने सहराओं में उबलते हैं, इल्म एक बेपनाह ताकत है, ये हकीकत खुली हकीकत है, इल्म इनसान की जरूरत है, इल्म इनसान की जरूरत है, जुनूब का सरसेद डॉक्टर मुम्ताज अहमद खान शहर बैंगलोर कई इतिबार से मुलक भर में अपनी इन्फरादी पहचान रखता है, अपनी मोतदल आबो हवा और हद निगाह तक पहले हुए, खुबसूरत बागात के सबब, ये शहर दारुस्रूर और शहर गुलिस्तान के नाम से भी जाना जाता है, जहां इस शहर ने जिन्दगी के हर शोबे में नुमाया तरकी की है, वहीं तालीमी मैदान में भी इसने नुमाया नकुश छोड़े हैं, आला तालीमी मैयार और बहतरीन इंतजामिया के सबब, यहां के तालीमी इदारे आलमी शोहरत हासिल करने लगे हैं, इनहीं तालीमी इदारों में अलमीन एजुकेशनल सुसाइटी भी एक एहम इदारा है, जिसकी बुनियाद सन 1966 में डॉक्टर मुम्ताज अहमद खान ने रखी, अलमीन की तालमी खिद्मात के इतिराफ में, डॉक्टर मुम्ताज अहमद खान को बाबा ये तालीम के अहम खिताब से नवाजा गया, इसके अलावा आप जुनूब के सरसेयत के नाम से भी जाने जाते हैं, इसके विसाल देगी मुष्किल है, डॉक्टर मुम्ताज अहमद खान सन 1935 में 6 सितंबर को तमिल नाडू के एक इलमी घराने में पैदा हुए, आपके वालिद महतरम वाई इसमाईल खान साहब, वकील थे और आपकी वालिदा महतरमा सादत उनिसा बेगम बैंगलोर के एक मुझस घराने से तालुक रखती थी, वो अपने जमानी की वाहित खातून थी जिन्होंने अलीगड यूनियर्सिटी से ग्रेजुएशन किया था। क्या अजब के डॉक्टर साहब की शक्सियत साजी और मन्जिल हयात के मतायिन करने में इन्होंने लाशवरी तोर पर बुनियादी रोल अदा किया हो। कि अजब के लिए मेरे वालिदें दोनों अलीगड के तालीमाफता थे वालिद वहां लायर हुए थे और वालिदा भी टीचर हुए थे और मेरे वालिदा बड़े से सोचल वर्गर थे कहीं भी जाओ वो जो है अंजबने खवातिन काप कर दे तो उनकी जो है सरप्रस्ती और उर्दो की उन्होंने मुश्कुलिया रखी और एक कॉलिटी अबा में का है क्या भी चीज के वास्ते वो ऐसे ही नहीं चले आते है एवरिटिंग जो भी करती है एक प्लान रहता है एक प्लान एक आक्षिन है और जब तक वो प्लान और एक्षिन उनको पूरे तरीखे से उनके दिल में नहीं बैटता और उन्हों पूरे तरीखे से वो प्लान और एक्षिन पर कॉन्फिरेंस नहीं के हो सकता है काम्याभी ह यह ए लाग खड़त एक जार्ष किया अए अजार मेरे पास जैसे में अर्ष क्या मेरे पास उतने तो सर्माय था जिससे मैं और मेरे कादान आराम चे रह साके तो मैं सोचा के पहले हम जो है इल्म के तरफ तरफ तावज्यू करेंगे और यह सोचा में बुला जाती तोर से दौलत बढ़ाने का मामिलाथ से खतम है मैं लवज बस जुबान पे ला लिया मैं यही मेरे दोस्तों को कहता हूँ देखो जब आपको एसास होता है जब आपके पास उतनी दौलत आज चुकी है आपके लिए आपके बच्चों के लिए मजीद इजाफा मत कीजिए लवज बस जुबान पे ला लीजिए और जो है मज और अपने लिए जाती दवाखानों का जाल बिछा देते। लेकिन इसके बरक्स आपने एक मुश्किल तरीन रह का इंतखाब किया। आपको मालूम था कि माशरे की इसलाह का दारुमदार माशरे की तालीम पर मबनी है। माशरे जितना तालीम आफ़ता होगा उतना ही तरक्य आफ़ता कहलाएगा। आपने माशरे के तालीमी फुगदान और अखलाखी गिरावट को दूर करने की घरस से एक तालीमी तहरीक की बुनियात रखी। जो आगे चलकर तालीमी बेदारी की एक जिन्दा अलामत बन गई। जो आपने मेरा पहला प्राजेक था लिए डिगरी कॉलेज लोग सब परिशान होगें साब आएक नाओन जो आँ डाक्र क्या समझता है कॉलेज चला कुछ मामोजी बात है ये कॉलेज कुरू कर रहा है हम तो स्कूल चलाना मुश्किल समझते हैं करके लोग सब परिशान हो मैं बाला काम लेरा मैं करूंगा ये मेरी खुश्क्रवदी थी जब मैं सिर्व बीस पर नोग साल करता तब आलामिया ने मुश को सर्वाया दिया था और मैं जो है बाक अदा अलहम्दिल्ल्ह खौम की खितन कर सका मेरी इस उमर जो है तीस साल से कम थी तब लफ बस में ला और उसके बाद जो है ये फैसला किया शाँ खौम के लिए एक ऐसा एजुकेशनल प्राट्वर बनाओं जहां खौम के इंटिलेक्स जमा हुएं प्रफेशनल्स और खौम के मुस्तगिल बारे में सोचें तूसरा ये भी कि हमारी खौम को इल्म और तालीम दें अब अबा की जहां एक क्वालिटी में मैं बहुत अफ्राइब करता हूं वह है कि उन्हों कभी भी भर्ट पॉजिटिव रहते हैं कौण सी भी सिचुएशन हो किता भी खराब सिचुएशन आ गया फिर भी अदों कभी भी हार नहीं महनते और हमें भी कौंसी हमारे तकलिफ में उनके पा तोटली मोटिवेटेड़। ने उस पूरी बिसात को उलट कर रख दिया। जिसने मुस्लिम मौशरे का चहरा बिगाड रखा था। और मुसल्मानों में इज़त नफस और मिली तौकीर की बुनियाद खुसूल तालीम पर रख दी। यहां नाद विगाड़। और दौक्त मुंतास अमर्खान साथ का ये की मिशन हो लखे, वो ये की इनसानियत को जुलमत के तारीव दिकालकर इनकी रोश्त में लाया जाए। और खुसुसर मिल्ट इस्लामिया के लड़के लड़कियों को इल्म के जवरास से नवाज है। उनका हमेशा ये स्लोगर लहा कि आज हमारे बच्चे नौनहाल बच्चों को इल्म का सहरा होना चाहिए। इल्म के जरीए से उनके देर खुद एतमादी पैदा होती है। इल्म के जरीए छे अच्छे अफलाव को घिरतार पैदा होते हैं। और इल्म के जरीए ये एक हलाव रोजी भी हासी हो सकती है। ये इनका नारा रहा है। ये इनकी तहरीक, इनके खिद्माद सिर्फ सौथ इंडिया तक महदूत नहीं रहे। आज नार्त इंडिया में भी काफी लहट चल रही है। माँ उनके साथ देख देख साल पहले वेस्ट बंगल में दस दिन मैंने उनके साथ गया। याने सारे रियास्ते वेस्ट बंगल में ये तालिमी बेदारी आई। उनके अंदर वो जो वे बाकी वो कांफिनेंस आमने पाइदा किया। इसी तहरा हाल में तीन-चार महने पहले यू-पी के 100 डेलिगेट्स को बलाके तीन दिन वर्क्शाप किया। याने मैं ये कहना चाह रहा हूं कि आपका मिशन जो है साड़े हिंदुस्तान के मसल्मानों के इल्म आपके आ जाए। इसके साथ मुझे खुशी इस बात की है कि आज बाइनुल अख्वा में भी आफ्रिकन कंट्रीजदाक साथ के पास आप प्रोश कर रहे हैं। हमको गाइद कीजिए हम कैसा तालीम इदारे हम इस बात करें। पाहले मैंने तन्खे देने पैसे नहीं। तो हम क्या करें। एक मश्यूर कॉमडियन थे हिंदी फिल्म महमुद। महमुद कुछ जाके बुले महमुद साब देखिए एक प्रावलम है। वह फौरू लोग बिचारे हो है हजार के पांच प्रोट दे आपके तो पहले महने का मसला हलुआ। उसके बाद दूसरे महने के पैसे जी गवर्मिन ग्राट की। च्या करना। उसके बाद तब मेरी बड़ी शिक जायदा थी तिसी वह बचके पैसा आई। उसमें एक लाक चालिह जार थे। वह दूर मने बड़ी रखम्ती मैरा बड़ी सी महने के छेह जार था। वो रख गिया, अब बोला मली इतना न हो गया, यहां कालेश चलती रही, मैं जो है, दोरे करता, मगर दोरे में पेट्रोल का खर्च में नहीं मिकलते, मगर एक बात मालूम होई, क्योंकि दोरे मारे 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 फेरा, खौम की हालत मालूम होगी, कि इतनी खौम जी पीछे है, खरीब है, जाल है, वो सोभ मालूम होगी, सारे हिंदुस्तान में एक सो असी इंस्टुशन सी, और लगभग 80,000 तुल्बा, they are getting education, 80,000 students are there, and it's not a joke, एक इंसान 180 इंस्टुशन को कंट्रोल करकर, और फकर से उसका रिजल्ट हासिर करना जो है, it's not a joke, it is not anybody's cup of tea, or a cup of cake. जुनूब तो बहुत हद तक सुदर गया, यानि विंदिया पहाडियों के जुनूब, नीची जुनूब, अभी मश्रिक में भी हमारा काम बहुत तरीजे चलता है, और अभी अलागफल से शुमाल जाग रहा है, मगरीब जाग रही है, तो यह हमारी इतनान हो गया, कि हमारे पचास साल के खिद्मत के बाद, खौम का रुक बदल गया। डॉक्टर साहब की फितरत और मिजज आइन इस सर्जमी से हम आहंग है, डॉक्टर साहब ने इन आला अकदार की भरपूर पासदारी की, और बिला तफरीक मजभ और मिल्लत, तमाम तालिबान इल्म के लिए अपने तालिमी इदारों के दर्वाजे खुल दिये। यही वज़ा है के अल-अमीन के तमाम स्कूल्स और कॉलेजिस में तमाम मजाहिब और अकवाम के तल्बा जेर तालिम हैं। डक्टर मुम्ताज हमत सहब के तालुख से खासकर दकन में कोई यह नहीं कहेगा कि मैं डक्टर मुम्ताज सहब से मुतारिफ नहीं हूँ। वो अकसर जुनूब के सरसयद की हैसियत से जाने जाते हैं। हाँ मैं जानती हूँ वो टेमिलाट के हैं। वो खुद से उर्दू कम ही रवानी से बोल सकते हैं। लेकिन उनकी वजह से आज सारे सारी दुनिया में कई मुलकों में लोग प्राइमरी सता से कालेजों की सता तक उर्दू पढ़ रहे हैं, लिख रहे हैं, बोल रहे हैं। यह अपने आप में बहुत बड़ा कारनामा है। और इस कारनामे का कोई बदल नहीं है। अलमीन तालीमी तहरीक का छोटा सा पौदा फलते फूलते आज एक घना तनावर दरक्त बन गया है। जिसकी शाखें हिंदुस्तान भर में फैली हुई हैं। बैरुनी मुमालिक को भी इसकी च्छाओं में एक सुरूर और फरहत का एहसास हुआ। तो वो भी अब इसकी च्छाओं में आने की कोशिश कर रहे हैं। और ये दरक्त उन्हें भी अपनी शाखों के साए से आसूदा कर रहा है। इसमें कोई मुबालगा नहीं कि इस इदारे की एक नई शनाक्त बन गई है। जिसका सहरा डॉक्टर मुम्ताज अहमद खान के सर जाता है। बंगलूट में तकरीबान यहां पर नव इंस्टुशन्स हैं। इसमें जो मदर इंस्टुशन है जो अलमीन डिगरी कालेज। और उसके साथ-साथ यहां पर अलमीन मैनेजमेंट स्टेडी से जिसमें बीबियम और यंबिया की तालीम दी जाती है। और उसके साथ यहाँ पर यम्बिये में एक रेसेर्स सेंटर भी हम चला रहे हैं अलमीन फार्मस्टिकल मैनेजमेंट एक नया कुर्स हमने यहाँ पर शुरू किया है यह मैसूर यूनिवर्सिटी को अफिलेटेड रहे और साथ साथ अलमीन कालेजा फार्मसी यह कालेज यहाँ पर है और रहा दूसरे कैमपस में अलमीन हाई स्कूल है और साथ साथ अलमीन प्यू कालेज है और अलमीन बीएट कालेज है आपने तालिमी फरोग के सिलसिले में कई बैरोनी मुमालिक का भी सफर किया और आप अनगिनत एजासात से नवाजे गए नजाने कितने सिपास नामें आपके नाम लिखे गए कितनी तहनियती नजमें आपकी शान में पढ़ी गए बेशुमार इनामात में से कुछ मौकर और काबले जिक्र इनामात जैसे राजित सवा एवार्ड, केम्पे गोड़ा एवार्ड, सरसेद एहमत खान एवार्ड, इंटरनेशनल आर्या भटा एवार्ड के अलावा कई मौतबर और नामवर इदारों ने आपको तालीमी मैदान में लाइफ टाइम एच्यूमेंट आवार्ड से भी नवाजा है मगरिबी बंगाल में आपके नाम से एक समिनार हाल भी कायम है आपके नाम से इम्तियाजी कामियाबी हासिल करने वाले तल्बा को इनामाद भी दिये जाते हैं आप से अगर कोई ये पूछे के डॉक्टर सहाब आपकी कामियाबी का रास क्या है तो आपका साधा साध जवाब होता है ये अल्ला की मर्जी ती और उसने मुझसे काम लिया अबा की खबयाशा और विज़ और अविए को ये पछाश थी और बहां की बहुत पहले से खायश थी अल्ला की आप फछे से एस बार इसा हुआ है वे वे आफुब आगाट committed social workers हमारे पास हैं मेरा नाम मुहसिन अली है मुम्तास अहमद खान सर के बारे में मुझे ये अच्छा लगता है कि कभी भी वो जबी भी आते हैं कहीं भी उनको देखो तो वो इतना इतना पुरा अलमिन फांडेशन आज जो पूरे हिंदूस्तान में है पुरे हिंदूस्तान में एक अच्छे मुखा सकार लेकिन इतना सbhi होने के बाद भी वो अभी जबी आते हैं जहां भी उनको देखा जाता है वो बिलकुल आराम से आहिस्ता से चलते हैं उनके अंदर कोई भी वरूर या किसी भी उन्होंने जो किया है इतने बड़े काम को करने के बाद भी कुछ ऐसा लगता है वो अपने आपको बड़ा मानना है वो सबी ऐसा कुछ नहीं है उनके अंदर ये मुस्लिम्स के लिए बहुत फैसिलिटीस कॉलेज है इसके पेशे नजर आपने मुस्लिम्स तप्थे में तालमी शओर उबेदारी लाने के लिए शब रोज मेहनत की और इसी जहद पैहम के नतीजे में डॉक्टर साहब ने तालमी मैदान में नुमाया मुकाम हासिल किया कि इसके इलावा क्योंकि हम नौजानों में बहत्तरीन सालायतना उबर के लाना चाहते है स्पोर्टस और गेम स्पूर्ट से भी हमने बहुत प्रकामयाब रहता है आसल कि बंगलों के नाम से बड़ा हम मशूर हैं अब मैं तहरी कामयाब होती देख रहा हूं और मेरे बाद भी और मेरे बगएर भी ये तहरीक आगे बढ़ सकती है हम जो है हर खौम के लिए एक रोल माड़ बन चुके हैं और यहां एक इत्ता चाट पास पर बना दी है सेकुलर यहां हिंदू, मुस्वान, सिक, यहाई का फरक नहीं होता सम अच्छे इनसान बनके में रहते हैं आपको पुर्पेच राहों से बचा आपके दामन को काटों से बचा आए खुदा मीरास हैं ये काउम की बदनजर बदख्वाह लोगों से बचा आपके लोगों से बचाँ कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो